यह फ्रेडी कई कारोनों से घबरा जाता है मगर जब उसे एक आत्मा दिखाई दी तो पूछो मत कि क्या हुआ पूसर यह आत्मा वगएरा की बात चलती है तो दो-तीन बाते दिमाग में आ जाती है एक तो यह कि लोग हमेशा बुरी आत्माओं के बारे में क्यों सोचते हैं यह आत्मा है न जाने कहां से आती है और आदमी को इतना डरा देती है कि उसकी मौत हो जाती है ऐसा जब कोई केस हमारे पास आता है तो हमारा दिमाग भी चक्रा जाता है हम भी सोचने लगते कि आप वाकई ऐसा हो सकता है कि आत्मा किसी का खून कर दे कर चोड़िये यह जो केस मैं आपको बताने जा रहा हूँ इसमें आत्मा पहले कावेरी को दिखी और फिर मुझे दिखी मैं तो भागा उसके पीछे मगर मिली नहीं, मिला तो उसके पैरों का निशान, पैर के जूते का निशान, देखिया आप, जब आत्मा के पैर का निशान मिलता है, तो क्या होता है? जब आत्मा कर दो करें, जब आत्मा कर करने की कोशिष क्यों करती है? मगची मुण। रागनी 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 कुछ दूख दो रागनी, रागनी सब कोछ छीख हो जाएगा प्लीज निचा जारों रागनी प्रिशान, वो मुझे मार डालेगा, मुझे, मार डालेगा, मुझे, रागेणी, बटा, नीचे आजो, तुम्हें कुछ नी होगा, पिटा, आजो, नीचे आजो, ने, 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 इस्की तेले कि वो चुझे भारे इसकी जान में खु़प अपनी जान से दूंगी नहीं, तुम गलड बाज रहा हुआ तुम परीपाद मेरीबाद समझने की कोशिछ करो तुम्हे धी नहीं होगा नहीं, नहीं, नहीं नहीं जानती आप उसको, नहीं जानती वह घुर मारा अब फच्छी। नहीं, भबी नहीं, बैसा कोछल एर्यावहभी। घ्रडर चलो जब ऐ। राओगमी, राओग मार! छोड, छोड मां, भुझे शोड, रागमी, ठोड मां ठीरी! रागमी धीरी पॉपwrज। रागमी, रागमी। रागमी। ACP साब, प्लीज मेरी रागणी को बचाईए, कुछ कीजे असादमी का, अगर अगर आज में नहीं होता, तो वो तो जट से कोधी गई थी, पर है कौनी आदमी, रागणी ने तुमें उसके वार में कुछ तो बताया हुगा है, नहीं, आने बहुत कोशिच कहा, लेकिन उसने म अगर आदमी जिसने लिटर्स लेके, वो लिटर्स है आपके पास? यह, गुट, ज़र जल्दी ले आईए, ऐसा कैसे हो सकता है कि कोई आदमी इसके वाइफ को तंग कर रहा है और और रिसे कुछ पता है नहीं है, वही तो यह, पांच लेटर्स लेक साथ है यह, नहीं, हर एक महीने एक लेटर आदा था हमारे को, हर महीने? मतलब पिछले पांच महीने से कोई रागीनी को लेटर लिख रहा है और तुमने अब दर किसी को बताया थाक नहीं? जी, अब तुम उचसे दूर जाने के कितने भी कोशिश कर लो, मैं तुमे किसी भी तर्व धूंद निकालूंगा। यह, यह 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 नहीं कुछ अरे भी लग रहा है हम् आइअ च्जादिक, आइअ नहीं... कादरी रिलाउस, रिलाउस आपको जब यजब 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 वरी देखती है आइसे बड़ाने लगती है कई चीछने लगती है, कई रोने लगती है अप्ने पोस्ट ओफिस दिए थे से लेज़ करा लेकिना इसको भी कोशिश नहीं की यह डिजिरा है विए लेटर्स पोस्ट ओफिसे नहीं आया है यह में गर के बहर पढ़े मिल थे आप रागनी के बारे में कुछ बता सकते हैं? मेरा मतलब है अगर कुछ रखा हो तो यह जो जादा क्या बता हूं सर्व रागनी की माँ बच्पन में गुजर कही थी हाँ अगर आप चाहें तो रागनी के डैट से मिल सकते हैं, मिस्टर महेश यह जो जो बताद कर दोख दोखा है मिस्टर महेश साब आप रागनी के पताजी थी एसीप साहब यह क्या सुन तो क्या यह सच है कि मेरी बच्पनी के थे खूशिक करने के कोशशिश की थी यह जा हम झालूब रखाद में इसा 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 बालूब थी आपकी बेटी आत्मत्य करने वाली है? जी है, जी है साथ. तो फिर आपने ये बात अपने दमाद इचान को क्यो नहीं बताई? साथ होने वाले दमाद को कैसे बता था? कि शादी से पहले वो किसी और से प्यार करती थी? आपकी बेटी किसी और से प्यार करती थी, हाँ साब, किस से? ये तो मुझे नहीं मालूम कि वो कौन है, ये कैसे हो सकता है महीजी, आपकी बेटी किसी और से प्यार करती थी और आपको मालूम नहीं एसेपी साहब मैंने बहुत बार कुछने की कोशिश की थी लेकिन वो उस लड़के से इतना डर्ती थी कि उसका नाम तक अपनी जबान पर लाने की कभी हिम्मत ने की उसने क्यों? क्योंकि एसेपी साहब वो उसको मारता था पीचता था और उसकी ज़र की वज़े से उसने कई बार खुद कोशी करने की कोशिश की थी उसकी जाब बचा कर मैं उससे मूंबे ले आए और एक प्राज़क मेरसिंग होम में उसका इलाज भी करता और इशान से शादी? अलव मैरेज है? नहीं एसेपी साहब उस इलाज के दौरान मेरी मुलाकात इशान से हुई थी ओ इशान? इशान बहुत अच्छा लड़का है इसी पिसाब और रागे में भी उसे पसंद करने लगी थी इशान? इशान तो उससे शादी करने के लिए भी ताइयार हो गया था अब मुझे लगा तो सब कुछ ठीक हो जाएगा लेकी लेकिन क्या? लेकिन फिर से उधन की वाले लेटर्स आने लगे फिर से मतलब ये लेटर्स पहले भी आते थे? हाँ साब तावी साब पहले आते थे वो लेटर्स हैं आपके पस? है जाए साब है आप चिंताम कीजिये मैं, हम उस पागल आशिक को जल्दी से जल्दी ढूंद लेंगे, बस वो लिटर्स हमें दीजिये तुम्हें क्या लगता है? बाहर वो मेरा इंतिजार कर रहोगा मुझे मारने के लिए? अगर वो बाहर है भी तुम्हे हूँ ना? रागनी, एक बात पूछूँ अगर तुम्हे बुराना लगे पूछो जिस आत्मी के बारे में तुम हमेशा जिकर करती हो, वो कौन है? मैं मैंनी मताओंगी मैंनी मताओंगी रागनी, प्लीज हमारे जाना बहुत जुरुरी है कि लड़का कॉल है जिसके बारे में तुम्हे अपने डैडी को भी नहीं बताया है और नहीं इसान को वो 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 मुझे कुछ मत पूछो वो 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 मत पूछो और रागनी कुछ कुछ रागना तो वो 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 रागनी कुछ कुछ वे रूम से रागनी इन आशिकों के बारे में कुछ भी बुलना मुश्किल है कब क्या कर वेटे हैं कह नहीं सकते हैं वेटे करूगे ज मुझ कुछ पता चला एक ही अदमी ही सर्क फ़राने वाले लेटर और नय वाले लेटर्स दूनों इक ही आदमेने लखे हैं एक ही आद्मी दय अभी किसी भी हालत मेंसाद में त्रूं जुन करने का लो उसे सिखाना पड़ेगा कि एक लड़की को आत्मा त्या करने पर मजबूर करने का क्या नतीजा हो सकता है और धैजब तुम उसके हाथ पर तोड़ोगे तब भी मैं कुछ नहीं बोलूगा सर एक बाद समझ भी नहीं आ रही है यह रागीने का बॉइफ्रेंड तीन साल तक चुप क्यों रहा है और तीन साल बाद अभी अचानक फिर से लेटर लिखना शुरू कर दिया हाँ सर तीन साल तक चुप बैड़ा था क्यों हो सकता है कि उसने रागीने को कहीं अचानक देखा हो या फिर उसके साथ कुछ बात होगी जिसकी वज़े से पुरानी आग बड़क उटे सर ये ग्रागनी का बेहवियर भी बड़ा अजीव है क्या मतलब? सर ये वस आदमी का नाम क्यों नहीं बता रही है जो इसे तंग कर रहा है वही तो एक आदमी उसकी जान के पीछे पड़ा है और ये लड़की उसका नाम बताने को तहियार नहीं हाँ सर कोई तो कारण है जो आत्मत्य करने की नाव बताई और कुछ पता चलता है इस आदमी की लिखावट से हैंड राइटिंग से सर इस आदमी के दिमाग से जरा से नहीं चलता है अगर इसके हम अलफावट को गवर से देखें सर सर ये देखें कान ये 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 बहुत उठ्य हुए सर और इसके कोने देखें सर अगर ये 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 तो सर बहुत ही तेज है तयायों ण्लावा है, जैसे यह पता किलता है कि यह शक्त बहुती तेजża दमाका है, और बहुती कुस्से बाला है, जो एक ही काम को बार बार करता रहता है, जैसे हम ऑसेसिव कमपल्सीव डिसॉरी ड्सॉर्जरी ऑप्सेसिव कमपलो सिव डिसॉर्डर, OCD, प्रिडिक्स, इनके साथ बैठकर इस आदमी के पूरी परसनलिटी का प्रोफाइल बनाओ, इस आदमी के अबारे में मैं सब कुछ जानना चाहता हूं, यहां तक कि वो क्या क्या कर सकता है, क्या क्या करेगा, सब कुछ, हमें इससे एक कदम आगे रहना है रादी, रादी लुक्चा प्लीज़, लुक्चा प्लीज़ एसबी साब आपने इसे पेरी बेटी के देखबाल के लिए रखा था ना, परे कैसे हुआ देखे, इन्होंने पूरी कोशिश की थी, मगर आपकी बेटी जान देने पर तुली हुए थी लेकिन उसको रोकना चाहिए था मैं आपका दुख समझ सकता हूँ, लेकिन मेरी ओफिसर ने अपनी परफ से पूरी कोशिश की थी आप लोगों की आखों के सामने सामने हुआ हैं सर सर, रागनी ने मुझे बात्रों में बंका दिया था अच ऐसे बहा निकली, देखा तो पूल के तरफ भाग रहती और में नीच आई तब तब तो वो कावेरी तुम्हेरा कोई कसूर नहीं है तुम्हें पूरी कोशिश की है सब समझ में नियारी कि लागनी ने कावेरी को बात्रों में क्या बंकिया होगा अभीजी, अगर कावेरी को बात्रों में बंद ना करती तो आयो बच जाती है मतलब साब रसाब इसमें तैकर लगा था कि जान देनी है बस, बोलती है, जान देनी है और अलग हो गया अगर सर, अगर यह लड़की पानी में खुदी है तो कावेरी के यह पॉंचने तो किसकी मौत तैसे होगी पानी में तो इतनी जल्दी किसकी मौत नहीं होती सर, मुझे तभी तो यह शॉक लग रहा है कि और एक सेकिड पहने तर तो वो पूल के तरफ भाग रही थी मैं नीचे पहुची थो माच रुकी थी मुझे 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 से आदा मिनिट ही लगाओ बसा नीचे आने में मुझे भी कुछ तो गड़ लगाई है कुछ तो गड़ जरूर है गोल्डन एंकलेट विवेक हाँ सर, यह देख, गोल्डन एंकलेट जायद भागते वक्क रागिने के पैर से निकल गया होगा यह सर, हम है रागिनी, रागिनी रागिनी, रागिनी रागी लेख लोग लेख लोग्म.. Suit your जागी लगी लिख लेखे, लीख लो मोद हमने कि सफ में क criminal मैने तुम से बचाने की गोषिश करी ले डिर्य करेप रागिनी यह तो मल चुकी है रागिनी यह तो मल चुकी है रागिनी यह तो मल चुकी है क्या पता सकते हैं रागिनी शादी के बाद क्या अपने किसी दोस्त यह सहीली से मिली थी नहीं मेरे सामने तो नहीं मैं बता सकता हूं वो किस से मिली थी आप जी आप कावेरी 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 से उन सब के अंसर पेपर्स बंगाँ सारे के सारे पेपर्स उससे क्या होगा हमारे पास उस लड़के की हैंड राइटिंग है वो धंकी भरे लेटर्स हम उस हैंड राइटिंग को आंसर पेपर के हैंड राइटिंग से मैच करके देखेंगे पता चल जाएगा वो लड़का है कौन करेंगे एक एक पेपर पक्षी दर इसे चेक करो कोई भी पेपर शूटनानी चाहिए 40 स्टुडेंट्स थे सर रागिनी की क्लास में 40 40 अब तो तो कुछ की सर क्यों तुमें कुछ तकलीफ है प्रभी किस पाति सर सर यह तुमेरा काम है सर काम ही है ना तो फिर भले 100 टॉपर हो एक एक पेपर चेक होना चाहिए सब के एंड़इटिंग मिला कर तेखो क्या हुआ भी है कुछ मिला सर यह यह जो एंकलेट हमें स्विमिंग फुल के पास सर निलाता है यह सोने का है और रागिनी के बॉड़ी के उपर जितने भी गैने थे उसमें एक भी सोने का नहीं है अचिक्ष जा कुछपता चला उस लड़के का? ने अब तक तो नहीं लेकिन समझ लो कि मिल ही गया मैं जिछ ज़रा ये देखे ये ये यह रागिनी का है रहे नहीं पर आओ जो फूनानी की बेहनती थी जिए रागिनी का हुझने का नहीं पहनती थी आपने बदन पर शोना न मेर, किसका है ए सब मिलGA गया इस पेपर पे जो हन्राइटिंग है सब तो हमाइटिंग हो रही है उचाल भीज़ अ एंदेटिंग मेट नाया है यहाई दो है किसका पेपर रही है सब पेपर तब उस लड़केका रोल नमा मिल गया है किसका ये एंखलेट आप मेंसे किसी ने देखा इसे यह आप मेंसे किसी का एंग किसका एंग ये एंखलेट कहां मिला आप हो उसे स्विमिंग भूल से जहांसे मेरागिनी की लाज मिली तुर्ण इंखलेट आप हमें क्यों दिखा रहे हैा क्योंकि आप लोग के अलावा इस ओचल में कोई भी नहीं है तो ये उनकलेट अप मेंसे ही किसी का euh तो जिसका भी एंखलेट है उस सामने आ जाए सब के बलेट का सेंपल लेते हैं ird 박ुर्णियां मेरे उसे मैश कर के देखते हैं ब पिल्कुल. जोनिया, सब के बलड साम्पल्स ले ले लो. यह सिर्ण यह क्या मजाग है? हमारा खुन लेकर क्या फाइदा? फाइदा है. आपका बलड देन और इस अंकलेट पर जो खुन लगा उसका देना मैच करके देखेंगे. यह अंकलेट किसका है पता चल जाएगा. कर दो, कर दो हे! खाजार रयोतो! लोगेँ! लोगेँग! लोगेँग! यह थी तुम्हारा ही ना क्यों रागीनी को क्यों मारा तुमने? 하ागीनी में क्यो नरागीनी beneficiे पहले से अची नहीं लगती थी ऐख कोई अदमी था सब चाहिए मैरी तरफ थी और कोई मुझे नेक नाले, इस जर से में वहां से भाग निकली, शायद तभी मेरे ये आइकलेट ही हागीर गया होगा कहीं वह आदमी इशान तो नहीं था? नहीं, वह इशान नहीं हो सकता, वह कोई और था तो फिर कौन था वह? उसकी आवाज से कुछ तो पता चलाओगा नहीं सार, उसकी आवाज मेरे पहले कभी नहीं सुनी थी पर पर क्या? पर उस दिन रागिनी ठीक ठाक लग रही थी उसकी बातों से ऐसा बिलकुल नहीं लगता था क्यों से पागल्पन के दोरे पड़ते हैं बुना अजीव चक्कर सार, रागिनी, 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 रागिनी कहाँ है? कहाँ है? कहाँ है? कहाँ है? वह जार के पिछीव में हिस गर। मुझनी है अवारे प्रागिनी त्स दोनी कहाँ परणने क फिर हाँ मैं मैं जासी प्रूम जञाए। तो यह कि सकता है हम में पड़ती है कहाँ पूम्हाँ सभ्वाल रागिनी वह बापस उह नहीं आती मझे वापी अगई है अजिनो मजसे फिरी क्यों बार वाओ फ्रोल्य एक, बार बार आठीन के कारिट कांई इंभ लुंकिक हारती आठीने बता है कि और रागेदीया बन खाली एत्ड पहले वह वह ले जैं肥े जरओ रिधे है रही इंग्र का पर यदीन काया किसने लिखे हैं इन लेटर्स की बज़े से मर गई है वो तुम्हें कून के इल्जा में गिरफतार किया जाता है सर प्लीज सर मेरा एकिन कीज़े सर बने तो किते दिरों से उसके आवाज भी नहीं सुनी सर अच्छा ठीक है याद है तुम्हें मैंने कहा था कि जब तुम इसकी पुस्टाज करो तो मैं अपना मुय मोरिया भी गरो पुस्टाज तुम्हा ठीक ने जूरांगियः दूर्कियाओ सर प्लीज उसलेव ièreगा है कि यह एल्ज भाइभ छाट है हम यह जह जैव पखर आण झाल शाहिए समस्ट जो के लिखे वे आपको प्रेंए. इसंदो आपको बासा है. जो को सम्हें हुआ मैं अपकर के दूस्ट अब ता बाउश्चे है. मैं सुछी हुआ तो जिखे जदें. करें निखें तो लोगारा है. करें तो तो दुछी है. करवकारी. मुझे बार-बार दिखती है मैं समझता हूँ लिखिन व लड़की नहीं है यह तुम्हारा गिल्टी कॉंशिंस है क्योंकि व लड़की तुम्हारी आंकों के सामने मर गई सब्सक्राइब दिखिया एकदम भई साथ एकदम भई हैंड राइटिंग इसी नहीं लिखें लेटर्स रढ़ा क्यों लिखें लोड़के जब तो मे अमनुन ता कि रागिनी की झादी हो चुकी है शादी पहले बेज्एसाने ब्रेजिया उना इसे लोगोःनочно से एकधर ऑब हुगे चाल बमार ररी है मैं मानता हूँ मैं उससे प्यार करता था उससे मारता भी था प्यार भी करते तो उससे मारते भी थे हाँ प्रेटेक्स इसे लोगप में लेजाओ और इसके एरस के पेपर दो सर प्लीज सर बिरे अकीन कीजिए सर शरी भैने नहीं किया सर तो तुम्हारे हैंढ़ने माच कैसे हो रहीं है सर कोई मेरी हैंटाइदिं मेरेटर लिए है सर सिर अDe ले यहाओ इसार, जा एग मिल्हाई किनकी जेसन, जेक जोरा, से निख को सार। इस गाविरि को रागणी के मौत का बड़ा सदमा पहुचा है है हाँ..? काविर गो लगता है के रागणी के आत्म ऑसका पीछा कर लई है महां होटल में बहुत मुश्किल से संभाल है सर्वने से इसलिए मैं चाहता हूँ कि आज तुम उसके साथ ही रहा हूँ एसलिए नियुक्त सर्थ थैंक्स गावेरी देखो फिकर करने के कोई बात नहीं मैं हून आई हाँ और तुम यहां अखेली नहीं हो समझी है थैंक्यू सर्व मैं जानती हूँ मेरे वज़े साथ को बहुत परिशानी अठागी है परिशानी कोई परिशानी नहीं है CID में तो रात दिन का का में है मुझे कोई प्राब्लम नहीं है सर्व आपके लिए कुछ मुझे कुछ ने जिए है मैं रात को सोने वाला नही हूँ सर्व मेरे बात पर कोई विश्वास नहीं करता है मैं रात नहीं को देखा है उसकी लाश वहां मुदागर में अभी भी बढ़ी है सिर्ण ऑुझ ए वहां माॉशी थे भी यहां मुझे तुमारी यही रात नहीं करतु आपके भी जाता है कावेरी मेरी समझ इन वडाने मेरी समझेही है इंपर यही रागेलивал कि तूमें क्यों आपके आपके भी यह झाले। सार्व पर भी तक रागिनी नहीं, उसकी आत्मा हो देखो, आपनों इप लोग इब रात को आत्मा ओप लाता है कावेरी एक C.I.D. एवेज़ अपिसर हो इन सब बातों पे इश्वास करते हैं सब रागिनी शायद सिर्फ मुझे ही दिखती है क्योंकि उसके मौत के वाग्यूद के वाग्यूदी उसकी आत्म मुझ से बदला लेना चाहती है अगार, आपने आपको संबालो का वेरी तेक कि तुम्हेयाद है कि रागिनी ने तुम्हें आपको बंद गया था और फ्र उब वाग्यूदी तो उसकी मौत के जिम्मेदा तुम के से हुए? यह सा सौ लग इन पर पर ब antimरी इंस do प्रेघ्ड झाल, मुड़ा पो सब्सक्राइ vedere out सब्सक्राइब करने के लिए भीजाता है ना कि उसकी जैसे बनने के लिए मैं मैंने भी तुम्ने है लिए तो मैंने ली लागने के लग करो वाए दुभी था बने यह कर दो कर लूवरेल करन मदें सब्सक्राइबित में लुद्र किते उवह वेहा है थे वोजे, प्रभी एंड उन्हीं प्रेगा है ऍजिए एयह जहां रभी आए रहा है मतलब रघगी ङॉन थे थे सा दुखने वाली दूसरी लड़की है या तुम्हें भी देखा मैं भागाता सार तुम्हारा कहने का भागी के भी दिखने वाली लड़की है या फिर उसकी कोई जुडवा बहन है? जो कावेरी को डराने की कोशिच कर रही है? क्या हो सकता है? है? हो सकता है, Sir? क्या हो सकता है? एक जुडवा बहनों का चकत्फ अच्कत्फ में वेने फिल्मों में देखा था लेकिन सी आईडे में ऐसी बात होना मतलब चलो मान लिया कि रागिनी जैसे दिखने वाली कोई लड़की है लेकिन अब आप में ये पता लगाना चाहिए कि वो कावेरी के पीछे क्यों पड़ी है सब एक बात और है अब बो लड़की मेरा मतलब रागिनी ने वही कपड़े पहने हुए थे चो असली रागिनी ने मरते वक पहने थे क्या ये बात तुमने मुझे पहले क्यों नहीं बताई इसका मतलब ये सारी बातें रागिनी की खुन से जुड़ी हुई है सिरब तो मुझे भी शक होने लगा है कि इस रागिनी ने सुसाइड किया है या नहीं हमें इस नकली रागिनी को ढूनना होगा क्या वाद है रागिनी आप हमें आप मैं मैं आप नहीं आप आप रागिनी की अंतर आत्मा तुम्हें भागनी की क्या ज़रुत है है शॉटकट का जमान है उड़कर चली जाओ तुम तो आत्मा हो और आत्मा तो वेसे भी उड़ते ही रहते है ना क्यों रागिनी तुम रागिनी हो ना मैं असलिए ना हम क्या तुमारा अ बताओ मैंजी मैंजी तुमने इसब क्यों किया मैंजी पैसो के लिए पैसो के लिए हाँ हाँ पैसो के लिए अगर मैं ऐसा करूँगी तो मुझे एक लाख रुपए दिये जाएंगे मगर तुम रागीनी कैसे बन गए? मेरी प्लास्टिक सजरी हुई है वो मैं ही थी जो स्विंग पूल में कुदी थी मगर पूल में तो हमें असली रागीनी की लाश मिली थी वो किसी ने कहीं से लाकर डाल दी होगी पूल से निकलने के बाद मैं जाडियों के पीछे चुप गई और फिर महां से भाग गई हो सकता है मेरे जाने के बाद किसी ने असली रागिनी की लाश को पूल में डाल दिया हो डाल दिया होगा मतलब सर मतलब मैं मैंने अपनी आखों से तो कुछ नहीं देखा ना मैं तुम्हा जाडियों के पीछे चुपी होगी थी मतलब किसी ने असली रागिनी का खूल करके उसकी लाश पूल पेख दी? शायद शायद इस सब के पीछे कहौन है? कौन दे रहा था पैसे तुमें? नहीं मुझे कुछ नहीं मालूम मैंने बस बस उसकी आवास फोन पर सुनी थी मैं सच कह रही हूँ इसके आगे मुझे कुछ नहीं मालूम एक हाथ ऐसे दूगी ना कि ना नहीं आद आ जाईगी मैं मैं सच कह रही हूँ मुझे कुछ नहीं मालूम पूल से निकलने के बाद मैं थो अपने घर की दरू भाग गई थी अगर तुम भाग गई थी तो तुम बार-बार कावेरी से मिलने की कोशिश क्यों कर रही हो? क्योंकि मैं कावेरी को सब कुछ बता देना चाहती थी लेकिन जब भी मैंने इंसे मिलने की कोशिश की कुछ ना कुछ ऐसा हुआ कि मैं डर गई और यहां से भाग गई तब से मैं छुपती भीर रही हूँ क्यों? क्योंकि मुझे आप लोगों की मदद की जरूरत मैं सच कह रही हूँ मैं नहीं जानती थी कि जो मैं कर रही हूँ उससे किसी की जान जा सकती है मुझे सच में कुछ नहीं मालूँ था और अब अब बोलो मुझे मारने की कोशिश कर रहे है जब जब कोई और रहसा नहीं सुझा तुम्हें यहां आगे कौन तुम्हें मारने की कोशिश कर रहा है सर पता नहीं पूल से निकलने के बाद जब मैं अपने घर की तरफ चा रही थी तो एक एक मास्क पहने हुए आत्मी ने मुझे बारने की कोशिश की किसी ना किसी तरह से अपने जान बचाती हुई मैं वहां से भाग गई चलो फोड़ी तेर के लिए मानते कि तुम सच बोल रही हु तो फिर वो कौन है जो रागणी का खून करके ये दिखाना चाहता है कि रागणी ने आत्माध्या की है किसी एडी हर रोज हमें किसी ने किसी बहाने से इंटर्वी के लिए बुला लेती है मैं भी परिशान हो गई हूँ एक बार में क्यों नी पूछ लेते जो पूछना है एक क्या बार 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 ये तो तब ही बंध होगा ना जब वो आग्मी पकड़ा जाएगा जिसने भावी को लेटर्स लिखे थे सिर्फ पकड़ा नी जाए उसे फांसी की सजा होनी चाहिए तब ही रागणी की आत्मा को शान्ती मिलेगी रागणी की आत्मा को शान्ती तब ही तब ही जब मेरा खूनी पकड़ा जाएगा उसे की मत चुकानी पड़ेगी उसे की मत चुकानी पड़ेग sizin! हाँ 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 वो दो गायभ हो गई सब्सक्न की की आत्मा राख हाँ आत्मा ही थी वो मतला लेगी मतला लेगी वो यहाइ, यहाइ! यह क्या कर रिरु है? मरगें बचारी? तुम लोग? हाँ, हम लोग! हमें मालूम था तुम जरूरा होगी मेंडी को मारने के लिए क्योंकि सिर्फ तुम ही जानती थी कि ये मेंडी रागिनी नहीं है और ना ही वो कोई आतुमा मुझे उपर बेजने वाली थी तुम लोग? मुझे एफजाने की कोशिश करें कुछ ऐसे ही समझ ले मैं अपने बेटे की जिंदगी बरबाद होते नहीं देख सकती थी मैं नहीं चाहती थी कि मेरा बेटा एक पागल लड़की के साथ अपनी जिंदगी बितार और इसलिए तुमने रागिनी का खुन कर दिया और लोगों को दिखाया कि उसने आत्मत्य की है मैंने रागिनी के आतीत के बारे में पता लगा है मुझे पता चला कि समीर नाम का एक लड़का शादी से पहले रागिनी को दम की भरे ख़त लिगा करता था कहीं से समीर का एक ख़त मुझे मिल गया तो समीर की हैंड़ाइटिंग आपने वहां से चोरी कर ली हाँ मैंने मैंडी को पैसे का लालच देकर उसे रागिनी बनाया काई बाहर मैंने इससे पागलपर के नाटक करवाए ताकि लोगों को ऐसा लगे कि उसने पागलपर में आकर ही आत्महत्या की है वह लड़की चिसने मुझे कामरे में बंद किया था, रागिनी मेरा मतलब, वह मैंडी थी ना वह मैंडी थी यही स्वोमिंग फूल में कोदी थी तो असली कहा हा थी वो थो बेहोश थी तो फिल असली रागिनी पूल में कैसे पहूची क्या क्या करते हैं लो जब बेटे की वाइफ थी तो बेटे को ही देखने देती के बीबी अच्छी है या नहीं पती पत्तिं के बीच में नाकुसानी की क्या ज़रूरत थी उसका खूनी कर दिया अब जिन्दगी पर जेल में बैठना फासी ना हुई तो भी अधिका चकर बड़ा गंभीर होता है मतलब सभी लोगों के लिए नहीं कई लोगों के लिए तो ये बड़ी खुशी की बात होती है लेकिन कई लोगों के लिए यही बात गले का फंदा बन जाती है अब आप ही पताइए अगर किसी की شादी तय हो जाया तो खुशी से फुला नहीं समाता कबुत्र की तर्थ नाचने की सोचता है लेकिन इसी में अगर कोई विलन बीच में आ जाये तो अब एक बार शादी तय हुनी के भाद ऐसा होना जर्ण मुश्किली है लेकिन इस केस में ऐसे ही हुआ बेचारे के खुशी पर पानी पड़ गया गया भागा भागा अपनी लड़की के पास और वहाँ जाकर देखा तो उसकी आँखें फटी की फटी रह गई हमें तो बहुत बात में पता चला कि हुआ क्या था हमें सडक पर एक लाश मिली एक लाश ना उसकी जेब में से कुछ मिला ना उसके कपड़ों से कुछ पता चला बस सिर्फ एक बात पता चली सिर्फ एक बात मरने वाले के मूँ से दारू की बदबू आ रही थी दारू की बदबू बस इसी दारू की बद्बू से हमने खुनी को पकड़ लिया कैसे? आप खुदी देख लीजिए अरे ये कहां से आ गया? अवे पागल हो गया क्या? तुझे मेरी गाड़ी मिली मरने के लिए क्या हुआ? क्या हुआ? क्या हुआ? क्या हुआ? क्या हुआ? इसी अईड़ी? चले, बाइव प्रेडी प्रेडी भर नहीं चलना है? राद के दस बद कुके हैं और राज तो के चेस भी नहीं Gods job Freddy Freddy Kida मैं लूुटगए सर, मगर्गया क्या ? कि еще तहाँ yo को रहने देजिये सर राप उनका कुछ नहीं कर सकते एक तरो इसा कौन इसके का mouse कुछ नहीं कर सकते सर आज मुझे मेरे कॉलेज की कुछ दोस्त मिल गई थी सर तो इस पर रोने के क्या बात है उन लड़कियों ने बीच सड़क पे मुझे देखके जोर से चिक्पानी सर लोगी कट्टा हो गए उने लगा कि मैं कुछ करने वाला हूँ वो लोग मुझे बाहर ने आय थी सर पर व आप पहले आज से नहीं थे बिल्कुल नहीं एक दम कड़का था स्मार्थ अब फिर क्या वो लीफ हो वो बोने अच्छा हुआ तेरे से शादी नहीं की हो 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 यह बात है तो तुम्हारा उसके साथ चक्कर चल रहा था पिर पूजा किस से की बता दिया बता दिया बता दिय फिर जैसे ही मैंने बताया तीनो की तीनो फिर से जोर से चीगी सर इसमें चीखने की क्या बात है अरे सर वो तीनो की तीनो लड़किया मेरी वाइफ को जात दिया सर उसने मुझसे कहा कि मैं तेरी वाइफ को फोन करके बता दूँ कि क्या हमारा चक्कर चल रहा था अब तो तो उसमें फोद भी कर दिया हो गतर अलो अलो CID Bureau क्या लाश पढ़िया का पर अच्छा ठीके आम लोग आते हैं क्या आते हैं इसके पास पर दूसर पैसे ही है अच्छा एक बात पताओ जी क्या इस आदमी के साथ और भी कोई था नहीं साथ अकेला ही खड़ाता सड़क पे आसपास और कोई भी नहीं था अकेला ही था? अहां साथ बड़ी अजीब बात है एक आदमी रात को रास्ते में अकेले में चलके जाता है उसे हाट रटेक आता है और वो इस टेक्सी के सामने आकर अपना दम तोड़ देता है मगर दम तोड़ने से पहले वो सिर्फ एक नाम लेता है CID का हमेशा ऐसा क्यों होता है हमें कुछ बताने से पहले ही लोग मर जाते है यह गलत बात है न इसके मूँ से यहाँ खून निकल रहा था सुप गया सर यह तो कुछ और ही गरवर लगती है सर कहीं किसी ने इसे जहर तो नहीं दे दिया लगता था कुछ ऐसे यह कहीं ऐसा है उसने कहीं जाकर जहर खा लिया हो लेकिन सर जहर खाके कोई सड़क पर क्यों घुमेगा सर फ्रेडरिक्स बहुत कुछ हो सकता है या तो इसे कुछ याद आया होगा या फिर वो किसी से मिलने जा रहा हो यह भी हो सकता है किसी से मिला हो जिसने उसे जहर खिला दिया है पिला दिया हो सर इसके बदन से एक अजीव सी बदबू आ रही है बदबू आ रही है है हां सर कैसी है क्या हुआ बहा बहा है इस आद्वी ने शराप पे रखी है इसके मुंसे बुप आ रही है इसका मतलब है सर यह आदमी यही कहीं आसपास के किसी बार में बैट के इसने दारू प्याओगा देख काम करो आशपास जितने भी बार्ज हैं सब बार्ज में जाकर पूश्टाश करो इसके बारे में कि अच्छ एख मिलेगी अः यह ए ए यह यह ए मिलती है यह लिए बार एबार ए यह यह बार नहीं दारी यह जब अब इस विर विल्टव को अले कि आप्छ वैंका अफ डद्र में यह ए इक पर खाना आपसे यह अपे चाय नहीं मिलें इन फिर बस बस जादा मत बूल जा अं शाहब, रात के तीन बज गए है ना, सब ठक गए, इसके कोड़ा पड़क गए है कौन है, किसको चाहिए है मुझे चाहिए मिश्टर रात को तीन बज चाय नहीं मिलती है यहाँ पर यह यह आदमी आया था बार्ण लेकिन आप हैं कौन यह आदमी यह आया था यह नहीं जी, हाँ, हाँ आया था सब मालू में कौन है यह जी इसका नाम बशिश्ट है और और यह लगभग रोज आता है यहां पर और आज भी आया था यहाँ हाँ सर आया था और काफी पी कर गया सब एक ड्रिंग ला गला सुख्रा यार सर जितना ओडर देना अभी दे दीजे क्योंकि साड़े ग्यारा के बाद हम ओडर नहीं ले सकते मैं यहां रोज आदा हूँ जी मालू में सर तो फिर मुझे यह रूल मत समझा समझा गया ठीक है सर अब यह की लाओ फिला ला एक ला सर मैंने ऐसा तो नहीं कहा है असल में बार बाद में बंद हो जाता है फिर हमें ड्रिंक नहीं मिलेगा आपके लिए सर एक तो पहले से ही पिया हुआ था उसके उपर काफी पी कर गया है यह आदमी मर गया है असके ड्रिंक में किसी ने जहर मिलाया था और वो जहर इसी बार में किसी ने मिलाया है सर हमारे बार में से आप सर कोई ऐसा क्यों करेंगा सर हमारा तो धंधा ही बंद हो जाएगा जहर किसीना किसी ने तो मिलाया है यहां पर किसी ना का इसी में नहीं सर आज़ा हम कभी नहीं करेंगे क्योंकि अगर हमारी दिंक भीकर कोई मर गया तो खल से तो यह कवे बोलने लगेंगे यहां अ उसके साथ को दूसरा आपि यहां नहीं सर वो हमेशा की तरा केला ही आया था यहां तो फिर तो जहर तुमने या तुमारे वेट किसी ने मिलाया है समझें इस बार में जितने लोग भी काम करते हैं उन सब को बुलाओ और यहां लाइन चे खड़ा करो चलो जल्दी आदेया कुछ बता चला तो यहीं वो बार है वादमी यहीं आया था क्या नाम क्या है उसका उसका नहीं बशेश्ट है क्यों पता चल गया ना इस आदमी का खून हुआ है जहर दे कर मारा है उसे और उस जहर तुम मैंसे ही किसी ने दिया है उसके ड्रिंक में मिलाता है समझे है इस आदमी का खून हुआ है जहर दे कर मारा है उसे और उस जहर तुम मैंसे ही किसी ने दिया है उसके ड्रिंक में मिलाता है समझें इस स्प्रे को हाथ पे छिड़कने से उस आत्मी के हाथ का कलर बदल जाएगा जिसने किसी भी जहरीली चीज को हाथ लगाया है तो अभी भी टाइम है जिसने भी किया है सच सच बता दो कोई नहीं कोई भी मुझ खोलने को तयार नहीं है ठीक है हाथ आगे करूँ एक मिनिट एक मिनिट काँ भाग रहा है इतनी जल्दी क्या है हाथ इतनी जल्दी क्या है हाथ क्यों इस काम के लिए मुझे पैसे दिये गेते साब किसने दिये पता नहीं साब मैं उससे नहीं जानता जानता कैसे नहीं साब मेरे पीचे पढ़ गया था साब कल दुपेर को उसने मुझे फोन भी किया था फिर रात में जब मैं उससे मिलने के लिए गया तो जहां तो कोई भी नजर नहीं आ रहे हैं उसने तो कहा था कि वो यहीं मिलेगा मुझे मालूं कि तुम यहां पर जरूर आओगे कौन है कौन है कौन हो तुम वो जानना तुम्हारे लिए जरूरी नहीं है क्ये लो काम क्या गर रहे हैं यह इंजेक्शन तुम्हें इस आदमी की दारू में मिलाना है यह तो वशेट साब है हाँ जो हर रोज तुम्हारे बार में आता है समझ के आवो लो तुम जाओ और जैसा कहा है वैसा ही करना जी कहा फोटल मरीना ठीक है होटल मरीना बोला था उसे जी हाँ होटल मरीना में जाकर ढूंडो शायद हमारा खुनी वहीं पर मिल जाएगा स्कुज में आप मेनेजर है यहाँ जी हाँ कर लिस होटल में हितने भी विजिटर्स आयते हैं उनकी लिस्ट चाहिए क्यों आप लोग कोन है C.I.D. हम यहाँ एक केस के सिल्सिले में आये हैं C.I.D. हाँ जी कही है लिस्ट एक मिनट जरा यह फोटो भी देख लीजिए इस आत्मी को देखाया अबले वर्षिस्टेप क्या यह आपके अटिल में आया था हाँ यह आतमे आयाता करल ही आयाता करल किसे मिलने था जी आँ तो कमड़ा नमबर 106 में मिश्टर दिरजनाम का धमी ठेरा हुए उस से मिलना है प्रणं़ यहाँ पाफी दिर तक यहाँ था मैं मिश्र दिरच के कम्रे की तरफ गया दुराय कोली सर दुराय कोली सर क्या वाद है सर इनी प्राब्लों? कुछ नहीं, आप जाएं यहां से आप जाएं यहां से ठीक है मैं तुम्हे देख सूगा इस वसिष के जाने के कुछ देर बाद मिश्टर दीरच भी होटल के बार चले है और ऐसे चलेगा कि वापस आया है नहीं सर मुझे लगता है मिश्टर दीरच ने उस वेटर को पैसे दिये वसिष को मारने के लिए से आप जड़ा दीरच कामरा दिखाई यह में चेक करना है यह रहा से मिश्टर दीरच का कमरा ठीक है आप जड़ा बार रुकिए थांक्यू एक काम करो एक कमरे को अच्छी तरह से चेक करो पता तो चले यह आदमी है कैसा आप जड़ा आप जड़ा है सर्फ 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 कि देखिया कि ररेक्स इतो वही जहर है जिसे बश्चिश का खून किया किया है कौन है यह बेडी बोल अरे मेरा नाम दीरच आप लो कौन हो अरे मेरे रिष्टदार आप लोगा अरे मेरे कंपर आप क्यूरर्व भी रहे थे थे रहे थे अच्छा लगा काफी टेस्टी आप क्यूरर्व यह बेड़ा करें यह बेड़ा यह बेड़ा का अरे में विस्की यह बाद़ वागवान को प्यार हो गए किसी ने इने जहर बिला के मार दिया ओमाइग यह बाद़ हैरान तो ऐसे हो रहे है जैसे तो मैं कुछ पता ही नहीं देखें, मैं कुछ संजा नहीं कल रात कहां थे तुम कल रात मैं मीटिंग के लिए था मीटिंग साब मीटिंग कर रहे थे वो भी एक वेटर के साथ वेटर? कौन सा वेटर? करें, आप लोगे क्या करा मेरे को समझ में नहीं आरा ये बॉटल अभी-बी तुमारे कमरे से रहे ये क्युरारेक्स नाम के जैर की बॉटल है ये वही जैर है जिसे वशुष्ठ का खून किया गया है जैर की बॉटल? वोँ मेरे कमरे में और क्या हमने डाली यह बोटल यहां पे हां क्यों मारा उसे दिखिए मैंने किसी को जाहर नहीं दिया मैंने किसी को भी नहीं मारा अच्छा बीरो लेकर चलो से है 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 वो दीरज बोल रहा था को उसे पता ही नहीं है के जाहर की बोटल कहां से आई है उसे पता ही नहीं उसे शायद ये भी पता नहीं होगा कि डॉक्टर सालू के किस मिट्टी का बना हुआ है सर अब तक तो ये भी नहीं पता चलाए कि जो उंगली का निशान आपको मिला है वो दीरज का है भी या नहीं डॉक्टर तारिका बोटल कच्रे के डब्बे में से आई है वोटल के कमरे में से तो किसी ने तो उसे फेंका ही होगा ना ऐसे हवा में उड़के तो नहीं आई होगी ना बोटल तो जो आदमी उस कमरे में ठेहरा था उसी ने फेंकी होगी ओव बोटल फिर भी सर एक टेस्स तुम्हें कर चुक्यों तो दूसरा करो ना एक टेस्स वॉप होगया तो क्या हुआ तो क्या हुआ है यही के यह आदमी क्यों रारेक्स नाम के जहर से नहीं मरा है तो तारिका तुम दूसरा टेस्स कर रही हो ना जी तो जब तक अच्छी तरह से पता नहीं चल जाता जब तक हंड्रेट परसेंट कंफर्म नहीं हो जाता कि यह आदमी क्योर रेक्स जहर से नहीं मरा है तब तक ज्यादा भूलो मत अब देखता हूँ किस बॉटल पर मिले हुए उंग्लियों के निशान बेरश की उंग्लियों के निशान से मैच होते हैं यह नहीं नहीं सार जाओः तूसरी बार भी स्लॉप यह आदमी इस जहर से नहीं मरा है जो उस बॉटल में मिला था जिसके उपर से आपनी उंग्लि सब्सक्राइब और उस दूसरे आदमी की उंगलियों के निशान इस बॉर्टल पर वाइट पास्पर हां सर दूसरा आदमी हो सकता है लेकिन इस बॉर्टल वाले जहर से बिचार अवशिश नहीं मरा नहीं तो यह की बात की पीछे क्यों बढ़ गयों तो मैं समझ गया हुँ प्रिष आदमी नहीं मरा है लेकिन जो निशान बोर्टल पर मिले हैं उनको तो देखो उन फिंगर पिंट्पिंट्स को तो देखो कि गाउच है सी जो कर दो कर दो नहीं बता संधे मैंनी बताऊगा किस बात पे जगड़ा हुआ ? है मैं ने बिनाशा को बचान दिया था पेसा बचान ? शादी का शादी का तुपर रौय क्यों जाठा शादी के नाम पे ? मैं वेड़ी न्युक्त पुरान कर आए सुना फ्रेडी सर हम सुना सर आपको पता है कि शादी के फेरों में कितने वचन होते हैं आठ आठ? आठ वचन होते हैं सर बैने तो सुना है सरफ साथ ही वचन होते हैं मनाली और आदेश की शादी में आठवा वचन है ये आठवा वचन क्या है सर सोनी चैनल में एक नया प्रोग्राम आने वाला है, एक सप्टेमबर से, हर सोमभार से गुरुवात रात को नो बगया, देखना मद बूना मैंने भी बचन दिया था, लेकिन बिनाशा के बाप ने सब सतनाश कर दिया, उसने अपना बचा तोड़ दिया कि बार बार बिनाशा, बिनाशा, बिनाशा कहे जा रहा है, है कून ये बिनाशा है? जी मेरी गर्फरेंड है कुछ दिनों के बाद हमारी शादी होने वाली थी अगर पता नहीं यह वशिष्ट नहीं और इसने बिनाशा के बाप का दिल जीत लिया हॉ एक मिन्ट हॉ मतलब तुम्हारी बिनाशा से शादी होने वाली थी अर ये वशिष्ट जो मर चुका है वह अचानक बीच में आ गया हैना हां अचानक बिनाशा के बाप ने कहा कि अग़ बिनाशा की शादी होगी तो सर उरुसी से होगी और इसलिए तुम्हें वशिष को जहर दे दिया ना? नहीं सर्थ मैंने वशिष को नहीं मारा मैंने अब इनाशा ने तो घर से भागने की कोशिश भी की थी लेकिन उसके बाप ने भीच रस्ते से पगड़ लिया सर्थ ड्रामा कर रहा है सर्या आथी जहर की बाटल तुम्हारे कमरे से मिली है अभी थोड़ी देर में डॉक्टर सारों के बता देंगे कि जहर किस ने दिया है आसारों के अर तुम रोते क्यों हो बताओ ओ आजिए अच्छा ठीक है अब जीत उस बाटल बुर जो उमली को निशान मिले थे वो दियल अच्छी नहीं है नहीं है? मतलब किसी दूसरे आदमी ने इसके कमरे में जहर की बाटल लखी है और सकता है और सकता है तब एक काम करो इस बिनाशा के घर जा और देखो चक्कर क्या है और फिडिक्स तुम होटेल मरीन आजाओ और वाँ एक एक आदमी के उमलियों के निशान चेक करो देखो बॉटल पर से जो निशान मिले हैं वो किस आदमी के हैं ये सर जी आप लोग हम लोग CID से हैं CID कोई पुरी ख़बर है क्या जी ख़बर तो अच्छी नहीं है कौन है मिनाशा पापा सी आईडे वाले आए हैं आये मिस्टर रोशन जी आप किसी वशिष्ट नाम के आदमी को जनते हैं जी आप उसका खुन हो गया है खुन? कैसे हुआ? किसी ने उसे जहर दे दिया है जहर? किसने? शायद धीरज ने धीरज? नहीं धीरज असा करी नहीं सकता पापा उनसे कहें न धीरज असा नहीं कर सकता वह ऐसा नहीं है वह कोई खून नहीं कर सकता पापा है इंसे बोलिया नो पापा, थीरुच ऐसा नहीं कड़ सकता झुपपगो जब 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 वैसे धीरुच को अपने गिरफटार कर लिया है आपने धीरुच को गिरिफटार करके अच्छा ही किया मैं जानता था कि वह कुछ ऐसा ही करेगा क्यों? बदले की आर्ग में आदमी कुछ भी कर सकता है बदले की आप? दरसल मैं अपनी बेटी विनाशा की शादी धीरस से करने वाला था लेकिन वो अच्छा आदमी नहीं है मैंने ही चाहता था कि मेरी बेटी जिंदगी भर रोती रहे इसलिए मैंने उसकी शादी वशिष्ट के साथ तैह कर दी आप आप वशिष्ट को कैसे जानते हैं? वशिष्ट मेरे बच्पन का दोस्त अमन का बेटा है और ये अमन रहते कहा है? वो देली में रहते थे एक साल पहले ही उनका देहान दो गया वो वसिस्ट की माद और बैचारी बच्मन में ही स्वर्ग से दार गई थी उनके बाद वसिस्ट मुंबई स्टिफ्ट हो गया और जही रहने लगा ये वसिस्ट यहां कहा रहता था आपको मालू में अज़ाद हमें उसके घर से कुछ मिल जा है इसे अंदाज़र लगे कि वो अमसे क्या कहना चाहता था हाँ फ्रेडी सर मुझे वो आदमी मिल गया है जिसका फिंगर प्रिंट उस बोटर पे मिला था इसे किसी आदमी ने कहा था ये काम करने के लिए प्रेडी लगता ये वही आदमी है जिसने वो क्यूरारे जहर का इंजेक्शन दिया तो उस बेटर को हो सकता है सर सर मैंने इस पेलबॉय के जरी है उस आदमी का स्केज बन वाली है सर ग्रेड जॉब अब देखते हैं वाभी बच्के कहा जा सर एकाम करो फ्रेडी तुम इस आदमी को पीरो में छोड़के बशिच के घर आजाओ ओके येस सर गुड़ जो हमें दो ड्रोड़ा दर्वादा को है क्लिई कर तेडने कि छो inverी, हो कि पजाए कि घटे लुनाहर तुम खुछ बोलना चाहती हो बोलो उसने क्या क्या कहा था किसने कहा था किससे मिलाएगा बताओ वशिष्ट किससे मिलाने वाला था तुमें किससे मिलाने वाला था बताओ कौन थी ये बिचारी और इस वशिष्ट के घर में क्या कर रही थी मौत जब आती है तो उसे रोकना बड़ा मुश्किल है अब यही देखो घर वशिष्टा उसे मारने कोई आता है अगर फस जाती है उन लड़की है सर मर्ते मर्ते भी वह श्रच का इनाम ले एए यह हमारे समने मरी थी सर्ख तो पुरानी होती तो सोच भी सकते तक उत और अर एक बाद अपी लड़की घर के अंधर ही थी अंदर वशिष्ट उसे किसी से मिल वाने वाला था सर तभी तब ह तो अचाबी आए कहा से? वशिष ने दियो होगी मेरा मतलब है वशिष के मरने से पहले खुनी ने उसकी जेब में से निकाली होगी मतलब सर वशिष को मारने वाला और इस लड़की को मारने वाला एक यादमी है? हो सकता है पुषित लावन्या क्या रिपोर्ट मिले? नहीं सर ढूंड रही हूँ ढूंड़ ढूंड़ लावन्या जल्दी ढूंड़ कोई तो रिपोर्ट ज़ूर होगी वादमी घर में गुसा तो अचानक उसके सामने लड़की आ गई होगी उसने उस लड़की से पूछा होगा कि वो चीज कहां पर है मगर उस लड़की को शायद मालू ही नहीं होगा अगर सर वशिष के पास ऐसी कौन सी कीमती चीज थी जिसके लिए खुनी ने वशिष का भी खून कर दिया और उस लड़की का भी वही तो क्या हो सकता है सर वस लड़की के हाथ बंदे हुए थे इसका मतलब वशिष ने उसे जबदस्ती उस घर में रखा हुआ था एक्जाक्ली यह तो मैं कह रहा है कि अगर वशिष ने उस लड़की को किडनाप किया है तो उस लड़की के घर वालो निया किसी ने भी तो उसका मिसिंग रिपोर्ट लिखवाया होगा सर रिपोर्ट मिल गई मिल गई यह देखिये सर इस लड़की की फोटो इस जहरे के साथ मिलती है तो यह है वो लड़की क्या नाम है इसका मुनीता तो यह मुनीता है यह रिपोर्ट लिखवा ही किसे है? मिस्स शर्मा मिस्स शर्मा वो मेरी एंगिस थे लेकिन मैं उसका हमेशा अपनी बेटी से बढ़ के माला है चाहाँ, आपको कुछ अंदाजा है वो किन किन लोगों से मिला करती थे? कि अवरी का मिर्टी का दिन एक हो इंगी तो लिए से मिलें का मोनिता ओसे साथ चले गए थे फिरकर लौट के नहीं आई है कौन ऑ़ आदमी है? मुझने मालूछ अबने देखा था ना उसका? यह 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 था वो है? कि यही था वो क्या हम मौनिता करून देख सकते हैं यह है मिर मौनिता करून देखो जरा देखो कुछ मिलता है क्या एक बात बताईए जब वो आत्मी मौनिता से मिलने आया था तो उन दोने के बीच में जो कुछ भी बाते हुई होंगी आपने कुछ सुना बुलो क्या बात कर रहे थे जी नहीं मैंने तो उन दोनों के सिर्फ बिल्दिंग से बाहर चाते ही देखा था साँ आदे इसर्क कुछ फोड़गाफ नहीं आप लोग यहां यहां फिर से क्या करें रोशन सार आपका बंगला बहुत पसंद आया साब साब कहिए आप लोग क्या ना क्या चाते हैं आपकी बेटी बिना शक ही दिखनी रही है वो अपने कमरे में है अच्छा वाव यहां नहीं है क्योंकि अगर यह सब सुनती तो सब बहुत दुख होता है अब लोग क्या बगवास कर रहे हैं मुझे समझ में नहीं आ रहा है इसे पहजानते हैं आप ओ माइग काड़ जिसका डर था वो ही हुआ अब बता दो सच क्या है बताओ असल बीनाशा की मा से शादी करने से पहले मेरे पहले भी शादी हो रखी थी यह नाम क्या था उसका? सहेली हमारी एक बेटी भी थी मोनीता नाम है उसका लेकिन छोड़ा क्यों आपने उसे? सहेली एक छोटी एक्टरिस थी उसके अपने को स्टार्स के साथ अफेर्स थे उनी अफेर्स के बारे में सुन सुनकर मैं तांग आ चुका था बस इसी कारण मैं चिन्ही से यहां भाग कर आ गया यहां आने के बाद मैंने त्रिया से शादी कर ली कुछ सालों के बाद वो भी मुझे छोड़कर चली गई बस उसके बाद मेरी बेटी बिनाशा मेरे साथ रहती है यह वशिष्ट का क्या चक्कर है पता नहीं यह वशिष्ट कहां से टबक आया वो मुझे बलैक पूल कर रहा था क्योंकि वो मेरी पुरानी जिन्दगी के बारे में जानता था आपके बीटे मुनीता का है कुछ मालू में? जी नहीं उस बेचारी का खून हो गया है खून हो गया? वशिष्ट ने उसे अपने ही घर में चुपा कर रखा था मुनीता का खून हो गया? उसने उसने उसका खून कर दिया उसने? मतलब किसने? वो दूसरा आदमी जो मुझे ब्लैकमेल कर रहा था आपके दूसरा आदमी कौन है? यह कोई वशिष्ट का दोस्त है मुझे ब्लैकमेल कर रहा है कह रहा है कि एक क्रोड रुप आदे दो नहीं तो मेरी पोल खोल देगा ये फ्कर उटकाल आने के लिए कहता उसने होटल अपसरात के बाहर होटल अपसरात किए ब कर दो हुआ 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 झार समय हुआ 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 कि अपक्छू खुए हैं नहीं जा थींग हैं नहीं है। सुछु एफ लग लेपक लग में हुए झायों कि अंप लो दो कि एफ रव लो धन्य को.. झाल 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 क्यों तुमारे पास ऐसी कौन सी चीज थी जिस्ती वज़े से रोशन की जान को खत्रा था वशिष्ट ने मुझे रोशन के बारे में ऐसे से चीज़े बताए कि मेरी आंके फटी की फटी रह गई तो हमारे भी आके फटने दो जरह हम भी तो सुन ले क्या बात है एक दिन वशिष्ट मेरे घर पे आया वो तुम्हें जानता था तुमारा नाम क्या है? मॉन्टी तो पिर मॉन्टी ये बताओ कि जब वशिष्ट तुमारे घर आए तब क्या हुआ? वो काफी, काफी एक्साइटेद था क्या बात है बड़ा एक्साइटेद दिख रहा है मेरे पास एक मास्टर प्लान है कैसा मास्टर प्लान एक ऐसा प्लान जिससे मैं करोडों रुपे कमा सकता हूं उसने मुझे पूरा Master Plan बताय। बहुत भरोसा ठाउसे मुझपर… पर उसे क्या मालम था कि… उसका यही Master Plan उसकी जान के लिए । ख़त्रा बन जाएगा … क्या था वो … Master Plan? यही वह चीज थी... जिसकी वज़़े से मैंने ये । सब कच किया। शादी का Certificate… हाँ शादी का सर्टिफिकेट रोशन की बर्बादी की निशाने रोशन और सहल की शादी का सर्टिफिकेट और इसे लिए तुमने वशिट को मार दिया हाँ, मैंने ही वेटर को पैसे दिये थे, वशिस्ट की ट्रिंक में जहर मिलाने के लिए, और जाते जाते मैंने होटल मरीना का नाम लिया था, ताकि आप लोगों को शक धीरच की उपर हो, और ऐसे ही हुआ, मैं ये सर्टिफिकेट ढूनने के लिए वशिस्ट के घर पे गया, वहाँ पे मोनिता पहले से ही छुपकर बैठी हुई थी, मुझे पता ही नहीं था, कि वशिस्ट ने मोनिता को वहाँ पर चुपा के रखा हुआ है, बेचारी, बेवजा ही मेरे हाथों से मारी गए, अब दे ही देता हो तुम्हें ये शादी का सर्टिफिकेट, जेल में बै पहसी होगी ना, तब वापस ले लूँगा, दो दो खून किये तुमने, तुम्हें थासी होनी चाहिए